Assalamu alaikum to all. How are you? It's me Saba, your SST teacher of Universal High School. I hope you all are fine at home. जैसा कि आप जानते हैं कि स्कूल कुछ टाइम के लिए बंद कर दिए गए हैं कोरोना की सेकेंड लेयर की वजह से। आ, लेकिन यूनिवर्सल हाई स्कूल ने आप लोग के लिए या ऑनलाइन क्लासेस का आगाज़ किया है ताकि आप लोग का टाइम वेस्ट ना हो। So let's start our new lecture lecture number twenty five. हम यूनिट नंबर एट को स्टडी कर रहे थे। आज भी यूनिट नंबर एट के statement number thirty four to thirty nine study करेंगे। ठीक है? Let's start our topic. Open your notes, page number nine, unit number eight, Muslim world part two. हमने प्रीवियस लेक्चर में पोलर क्लाइमेटिक जोन के बारे में पढ़ा था। इसमें हमने ये देखा था कि जो पोलर क्लाइमेटिक जोन में ये था कि सिक्स मंथ तक जो है इनके फ्रीजिंग पॉइंट जो है वो बहुत बिलो होता है, टेम्परेचर जो है वो फ्रीजिंग पॉइंट से बहुत कम होता है पूरे साल, जिसमें छः महीने तक जो है वो सूरज की रोशनी भी नहीं पड़ती, जिसकी वजह से शुमाल में भी इसी तरह होता है और जनूब में भी छः महीने जनूब में नहीं होती और छः महीने शुमाल में नहीं होती। ठीक है, लाइट नहीं होती, सूरज की शुआ वहाँ पे नहीं पड़ती, सूरज की किरणें वहाँ पे नहीं पड़ती, जिसकी वजह से वहाँ पे सारा साल जो है सॉरी छः महीने तक शुमाल में, छः महीने तक जनूब में आ, कोई लाइट नहीं होती। उसके बाद हमने ये देखा था कि मुसलमान ममालिक ने डिवाइड कर दिया था पांच क्लाइमेटिक रीजन्स को, पांच आबो हवा वाले इलाकों को डिवाइड कर दिया था आबो हवा वाले इलाकों को पांच उसमें इलाकों में, जिसमें हमारे पास आके equatorial climate region, tropical desert climate region, monsoon climate region, Mediterranean type of climate region and savannas और ट्रॉपिकल ग्लास ग्रासलैंड रीजन। आज हम फर्स्ट को स्टडी कर रहे हैं इक्वेटोरियल क्लाइमेटिक रीजन, ख़त्त इस्तिवा के आबो हवा वाले इलाके। ठीक है, फर्स्ट स्टेटमेंट हमारी है thirty four, the this climate region, ये रिलीजन नहीं है, ये रीजन है, इसको करेक्ट कर दें, R E G I O N है। The region has not only high temperature but also receive heavy rainfall almost throughout the year.
There is no winter season in the equatorial region because temperature is high throughout the year. 36 statement due to the heavy rain there are a thick forest of tall tree like rubber, um, mahogany, ebony, palm, etc. In the coastal area, coconut tree grow in abundance. 38 statement The Muslim countries of this region are Malaysia, Indonesia, Guinea, southern part of Somalia. 39 statement The main crop of equatorial region are rice, sugarcane, cocoa, rubber, coconut, bananas, tobacco, tea and spices. अब चलते हैं ट्रांसलेशन की तरफ। अगेन थर्टी फोर स्टेटमेंट को देखें। This climatic region has not only high temperature. इस इलाके में जो इस इस इलाके की जो आब हवा है, आब हवा वाले इलाके जो हैं, इक्वेटरियल की बात कर रहे हैं, ख़त इस्तिवा की आब हवा वाले इलाके has not only high temperature, इसमें टेम्परेचर ज़्यादा नहीं होता, जिसकी वजह से टेम्परेचर ज़्यादा नहीं होता, लेकिन यहाँ पे बारिशें बहुत ज़्यादा होती हैं पूरा साल। ठीक है, टेम्परेचर ज़्यादा नहीं होता लेकिन यहाँ पे पूरा साल बारिशें होती रहती हैं। There is no winter season in the equatorial region. Equator ख़त इस्तिवा में कोई सर्दियों का मौसम नहीं होता। Because temperature is high throughout the year, क्योंकि पूरे साल यहाँ पे टेम्परेचर इनका हाई रहता है। मींस आपने पहले भी ये पढ़ा था इक्वेटरियल क्लाइमेट जोन में कि यहाँ पे सूरज की शुआएँ पड़ती रहती हैं पूरा साल, जिसकी वजह से यहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा गर्म होता है। ठीक है, लेकिन यहाँ पे भी यही बात वो बता रहे हैं आपको कि जो इक्वेटरियल ख़त इस्तिवा के जो इलाके हैं, आब हवा वाले इलाके, उसका टेम्परेचर इतना हाई नहीं है, मतलब कि उसका टेम्परेचर इस तरह है कि बहुत ज़्यादा गर्म होता है, लेकिन यहाँ पे बारिशें होती रहती हैं।
सर्दियों का कोई सीज़न नहीं होता यहाँ पे, लेकिन टेम्परेचर सारा साल जो है वो हाई रहता है। ड्यू टू हैवी रेन, ज़्यादा बारिशों की वजह से, there are thick forest of tall tree, घने जंगलात होते हैं। ऑफ टॉल ट्री, लंबे और घने जंगलात होते हैं, दरख्त होते हैं। लाइक रबर, रबर का भी एक दरख्त होता है। मोहगनी एक दरख्त का नाम है। ईबोनी ये भी दरख्त का नाम है। पॉम एसेट्रा, पॉम खजूर के दरख्त को बोला जाता है, ठीक है। मोहागनी, ईमोनी एंड पॉम, ये सारे जो हैं वो टॉल ट्रीज़ हैं और घने जंगलात में ये लंबे लंबे दरख्त जो हैं वो पाए जाते हैं। और ये किस वजह से होते हैं? ये ज़्यादा तेज़ बारिशों की वजह से होते हैं, ठीक है। थर्टी सेवन स्टेटमेंट में है in the coastal area, coastal area कहते हैं जो साहिली इलाके होते हैं, वहाँ पे coconut trees grow in abundance. Coconut के जो ट्री होते हैं, जो नारियल के जो दरख्त होते हैं, वो वहाँ पे कसरत से पाए जाते हैं या कसरत से उगते हैं, ठीक है। साहिली इलाकों में जो नारियल के जो दरख्त होते हैं वो कसरत से पाए जाते हैं, ठीक है। The Muslim countries of this region, जो मुसलमान ममालिक हैं, इस इलाके के जो मुसलमान ममालिक हैं, are Malaysia, Indonesia, Guinea and southern part of the Somalia. इनमें मलेशिया, इंडोनेशिया, गोनिया और साउथर्न पार्ट ऑफ सोमालिया शामिल हैं। इन इलाकों के मुसलमान ममालिक जो मुसलमान मुल्क हैं, मुस्लिम ममालिक के जो ये इलाके हैं, उनमें मलेशिया, इंडोनेशिया, गोनिया, साउथर्न जनूबी शुमाल शुमालिया का जनूबी जो हिस्सा है, ये सारे पाए जाते हैं मुस्लिम कंट्रीज़ में, ठीक है। The main crop of equatorial region, जो इक्वेटरियल रीजन ख़त इस्तिवा की जो मेन क्रॉप्स हैं, जो ख़ास जो आम की जो फसलें हैं जो बहुत ज़्यादा वहाँ पे पाई जाती हैं, वो है राइस, चावल, शुगर केन गन्ना, कोको को आ, कोबरा वगैरह जो होता है, रबर दरख्त का नाम है, कोकोनट नारियल, बनानास, तंबाकू, टी चाय एंड स्पाइसेस जो मसाले होते हैं। ठीक है, ये इनकी जो है वो मेन क्रॉप्स हैं। इक्वेटरियल रीजन के ख़त इस्तवा के इलाके के जो ख़ास फ़सलें हैं, जो क्रॉप्स हैं, अनाज हैं, वो हैं चावल, शुगर केन, गन्ना, कोको, रबर, कोकोनट, बनानास, तंबाकू, टी एंड स्पाइसेस, मसाले। ठीक है, ये तो था इक्वेटरियल क्लाइमेट रीजन के बारे में। दोबारा से मैं थोड़ा सा आपको रिवाइज़ करके बता देती हूँ कि इसमें इक्वेटरियल क्लाइमेट रीजन में हमने ये देखा कि ये इसका जो इन इलाकों में जो है वो ज़्यादा टेम्परेचर होता है, जिसकी वजह से लाइक टेम्परेचर इनका हाई होता है, बट ज़्यादा बारिशें होती रहती हैं, सारा साल बारिशें होती रहती हैं और इनका टेम्परेचर हाई की वजह से यहाँ पे कोई सर्दियों का मौसम नहीं आता और ज़्यादा बारिशों की वजह से यहाँ पे घने और लंबे दरख्त होते हैं, घने जंगलात होते हैं, जिसमें रबर, महोगनी, ईमोनी एंड पॉम और इसके अलावा और भी बहुत सारे हैं। जो साहिली इलाके हैं उसमें जो है वो नारियल के दरख्त पाए जाते हैं, कसरत से पाए जाते हैं। और इन इलाकों के जो मुस्लिम ममालिक हैं उनमें जो है वो मलेशिया, इंडोनेशिया, गोनिया और ये सारे जो है वो मुस्लिम ममालिक में शामिल होते हैं। जो मेन क्रॉप है इक्वेटरियल रीजन की वो है sugar cane, rice, copra, coconut है, बनानाज है, तंबाकू है, टी है, स्पाइसेस, मसाले वगैरह हैं। ठीक है, ये तो थी हमारी thirty four to thirty nine statement जो कि इक्वेटरियल क्लाइमेट रीजन के बारे में थी, जो कि मुसलमान ममालिक ने पांच क्लाइमेट रीजन को डिवाइड कर दिया है पांच हिस्सों में, जिनमें सबसे पहले जो था वो इक्वेटरियल क्लाइमेट रीजन था, जिसके बारे में आप भी हमने डिटेल से स्टडी कर लिया है। अब चलते हैं हम अपने आंसर क्वेश्चंस की तरफ। फर्स्ट क्वेश्चन इसका है define equatorial climate region. Statement number, answer statement number thirty four to thirty nine. ये आपके लॉन्ग क्वेश्चंस के लिए मैंने आपको पहले भी बताया था कि आपके शॉर्ट भी होते हैं, लॉन्ग भी होते हैं, तो ये पूरे पूरे इनकी स्टेटमेंट्स हैं, उसके बारे में बताया गया है, तो इस वजह से हम इसको लॉन्ग में ज़्यादा कंसीडर करें तो ज़्यादा बेहतर है। What are the main crop of equatorial region? Equatorial region की जो मेन क्रॉप्स हैं वो कौन कौन सी हैं? एक है आपकी, आपके पास यहाँ पे देखें बुक नोट्स पे देखें, यहाँ पे लिखा हुआ है rice, sugar cane, cocoa, rubber, coconut, bananas, tobacco, tea, spices, ये सारी जो हैं ये आपकी मेन क्रॉप्स हैं इक्वेटोरियल रीजन की। ठीक है, बाकी जो है वो ऑब्जेक्टिव्स के लिए देख लें। There is statement number thirty five को दे, देखें, there is no dash in the equatorial region, there is no winter season. ठीक है, इसके अलावा थर्टी सिक्स में देखें, due to heavy rain there are dash forest of tall tree like thick forest like rubber, mahogany, ebony, palm etcetera. ठीक है, इन थर्टी सेवन स्टेटमेंट देखें, in the coastal area dash tree grow in abundance, in coastal area coconut tree grow in abundance. ठीक है, ये आपके इस तरह ऑब्जेक्टिव्स में आ जाएंगे। आप लोग का होमवर्क ये है कि आप लोग ने इन क्वेश्चंस को, इन ऑब्जेक्टिव्स को अपनी नोटबुक्स पे राइट डाउन करने हैं। इन स्टेटमेंट्स को आपने अच्छे तरीके से लर्न करना है ताकि आपके पेपर की प्रिपरेशन साथ साथ होती रहे। कोई भी आ, मस, आ, वो हो क्वेश्चन हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। नेक्स्ट लेक्चर इंशाअल्लाह ताला हम लोग मानसून क्लाइमेट रीजन के बारे में स्टडी करेंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।